नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। money plant को लेकर काफ़ी सारे क्वेश्चन आ रहे हैं। मेरे कुछ व्यूवर्स हैं जो काफ़ी टाइम से मुझसे पूछ रहे हैं कि आपके money plant इतनी हेल्दी और इतनी घनी कैसे है, इतनी हरी भरी money plant का क्या सीक्रेट है, मैं ऐसा अपनी money plant में क्या डालती हूँ, कैसे इसकी देखरेख करती हूँ। ये क्वेश्चन जो है मुझे काफ़ी समय से आ रहा है। तो money plant की सारी इन्फॉर्मेशन जानेंगे इस video में, तो video में एंड तक बने रहें। तो सारे सवालों के आंसर भी करूंगी और भी बहुत सी इन्फॉर्मेशन जो है इस प्लांट के बारे में आज मैं आप सबसे शेयर करूंगी। तो फिर चलिए video में जाने से पहले channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें बेल आइकन के साथ। एक सवाल जो बहुत पूछा जाता है कि money plant जब हम खरीद करके लाते हैं ना नर्सरी से, तो कुछ दिन तो वो वैसी रहती है जैसा कि हम उसको देख करके लेकर आते हैं एकदम हेल्दी, लेकिन कुछ टाइम बाद जब हमारे घर पर उसको आ, आ, आने के बाद जो है उस प्लांट की हालत जो है ख़राब हो जाती है। एक एक करके जो है उसके पत्ते पीले हो जाते हैं और फिर बिल्कुल ये ब्रांचेज ही बच जाती हैं और धीरे धीरे करके जो है आपका प्लांट ख़राब हो जाता है। तो money plant का जो ख़राब होने का सबसे जो मेन कारण होता है ना, वो होता है इसमें वाटरिंग करना। इसमें किस तरीके से पानी देना चाहिए, कितने लिमिट में पानी देना चाहिए, ये अभी मैं आप सबको बताऊंगी। money plant की जो पानी की रिक्वायरमेंट है ना, वो बहुत ज़्यादा नहीं है। आप इसकी जब मिट्टी ड्राई हो जाए ना, जब इसमें जो है आपको पानी देना है, हल्की हल्की सी बस मिट्टी में नमी बनी रहे, इतनी ही इस पानी इसकी जो है पानी की रिक्वायरमेंट है। इसमें डेली पानी देने की बजाय आपको दो तीन दिन का गैप करना चाहिए। और अगर बात करें इसकी विंटर की, तो विंटर में तो अगर आप इस पौधे को एक हफ्ते तक भी पानी नहीं दोगे ना, तब भी इस पौधे का कुछ नहीं बिगड़ता। जब भी आप प्लांट को पानी देना तो इस तरीके से जो है पानी को मिट्टी में देने की बजाय आपने जो है प्लांट के जो पूरे पत्ते हैं ना, इनके ऊपर शावरिंग करनी है, मतलब इनके ऊपर पानी का छिड़काव आपने ज़रूर करना है। तब इससे क्या होगा कि इसके जो पत्ते हैं ना, इसकी शाइन बनी रहती है और पत्तों की ग्रोथ भी बहुत अच्छी होती है। अगर आपने इस तरीके से इसको लटका रखा है तो आप इस तरीके से जो आप इस पर छिड़काव कर सकते हैं पानी का। और अगर आपने अगर इस तरीके से मोस स्टिक पर अगर आपने money plant को चढ़ा करके रखा है तो आपने जो है इसके ऊपर पानी डालना है। यहाँ से जब आप पानी डालोगे ना तो नीचे जो है मिट्टी में तो पानी अपने आप से चला जाएगा, साथ ही साथ जितनी भी इसकी ब्रांच जो हमने इस पर लपेट रखी होती है ना इसकी money plant की, उनको भी पानी मिल जाएगा, जिससे कि इसकी जो ग्रोथ है बहुत ज़्यादा अच्छी होगी, पत्तों का साइज़ बड़ा हो जाएगा।
तो हमेशा ही मिट्टी में पानी डालने की बजाय पूरे पत्तों पर जो है पानी का स्प्रे करना, उस पर छिड़काव करना, वो ज़्यादा बेस्ट होता है। और अब मैं आप सबको एक फर्टिलाइज़र बताऊंगी, बिल्कुल एकदम ऐसा फर्टिलाइज़र अगर आप उसको अपने प्लांट पर अप्लाई करते हो ना तो इसके पत्तों की जो शाइन है ना वो एकदम से मतलब बढ़ जाएगी, एकदम दुगना हो जाएगी। एलोवेरा तो लगभग हम सभी के घरों में होता ही है, जो प्लांट्स रखते हैं, थोड़े बहुत भी अगर कोई प्लांट रखता है ना तो एलोवेरा तो उसके घर में होगा ही। आपने एलोवेरा लेना है, उसके टुकड़े करके पानी में आपने उसको डुबो देना है। अगर आप इस फर्टिलाइज़र को गर्मी में दे रहे हैं तो वो जो आपका फर्टिलाइज़र है एलोवेरा का वो दो से तीन घंटे में तैयार हो जाएगा। और अगर विंटर में आप इसे अप्लाई कर रहे हैं तो तीन से चार दिन जो है उसको तैयार होने में टाइम लगता है। तो एलोवेरा के जितने भी पोषक तत्व होते हैं उस पानी में चले जाते हैं, बहुत अच्छा न्यूट्रिएंट्स होता है उसके अंदर। और फिर उस पानी का छिड़काव अगर आप अपने money plant के पत्तों पर करते हैं तो money plant के जो पत्ते हैं एकदम चमक उठेंगे। हफ्ते में एक बार आप इस तरीके की प्रक्रिया को अपने जो है प्लांट में कर सकते हैं। पत्तों पर शाइन भी आएगी और प्लांट की जो ग्रोथ है ना वो भी दुगनी हो जाएगी। ये तो हो गया एक लिक्विड फर्टिलाइज़र। अब मैं आपको money plant के लिए एक बहुत ही अच्छी बेहतरीन खाद भी बताती हूँ। जो हमारी यूज़ की हुई चाय पत्ती होती है, चाय बनाने के बाद जो चाय पत्ती बच जाती है, यूज़ की हुई चाय पत्ती मैं उसकी बात कर रही हूँ। उसका आपने क्या करना है, उसको पूरी तरीके से छान लेना है, अच्छे से धो लेना है उसको, ताकि उसके अंदर जितने भी जो दूध के कण होते हैं, मिठास के कण होते हैं, चीनी के, वो सारे के सारे निकल जाएं। अच्छे से चाय पत्ती को धो करके आपने सुखा लेना है। डायरेक्ट हो सके तो आप उसे अप्लाई बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि डायरेक्ट अगर आप उसका अप्लाई अपने प्लांट पर करोगे तो प्लांट में जो है फफूंद लग जाएगी और वो भी पौधे के ख़राब होने का एक कारण हो सकता है। तो उसको आपने जो है सुखा लेना है और फिर जो है अपनी मिट्टी की हल्की हल्की सी गुड़ाई करके आपको जो है अपने प्लांट की मिट्टी में डाल देना है। चाय पत्ती की जो खाद होती है ना, money plant के लिए एकदम कारगर होती है, बहुत अच्छी होती है, एकदम बेहतरीन खाद होती है। और मैं अपने प्लांट में हूँ जो उसका बहुत ज़्यादा यूज़ करती हूँ। महीने में एक बार मैं जो हूँ इसको चाय पत्ती की खाद में देती हूँ और शायद एक ये भी रीज़न हो सकता है मेरे प्लांट के इतने हेल्दी होने का। अब और एक मेन बात मैं बताती हूँ कि money plant को हमें किस डायरेक्शन में रखना चाहिए, कहाँ पर इसको रखना जो है ठीक होगा कि जिससे कि हमारा प्लांट ख़राब नहीं होगा। money plant वैसे तो इंडोर प्लांट की गिनती में आता है, लेकिन इंडोर होने का मतलब ये नहीं है कि आप उसे जो है बिल्कुल एक कमरे के अंदर रख दोगे, क्योंकि अगर वहाँ पर आपने इस प्लांट को रख दिया तो वहाँ पर भी जो है ये ख़राब हो जाएगा। और ना ही आप इस प्लांट को धूप में रख सकते हो।
धूप इस प्लांट को चाहिए, लेकिन इतनी की जो एक दो घंटे की धूप होती है ना, वो ही सनलाइट इसके लिए बहुत अच्छी होती है। उससे ज़्यादा धूप जो है इस प्लांट को ख़राब कर देगी। तो हमेशा इस प्लांट को आपने ऐसे प्लेस पर रखना है जहाँ पर कि डायरेक्ट सनलाइट इस पर ना आए। एक ऐसे खुले एरिए में आप इस प्लांट को रखें कि जहाँ पर इसे अच्छी हवा मिल सके और धूप तो बिल्कुल भी सीधी इस पर ना गिरे। हाँ, सुबह की एक दो घंटे की धूप इसके लिए अच्छी होती है। money plant एक ऐसा प्लांट होता है जिसे आप पानी में भी ग्रो कर सकते हो और मिट्टी में भी ग्रो कर सकते हो। और एज ए डेकोरेशन इस प्लांट का बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है, बहुत ही अच्छा माना जाता है, बहुत ही लकी माना जाता है। तो जितना हो सके money plant लगाओ, ग्रीनरी बढ़ाओ और कटिंग से भी बहुत ही इजीली तैयार हो सकता है। और यकीन मानिए कि मेरे पास आप जितने भी सारे money plant देख रहे हैं, ये तो मैंने एक जगह रखे हैं इसलिए मैं आपको शो करवा पा रही हूँ, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे हैं, क्योंकि मैं जब भी इसकी कटाई छटाई करती हूँ, मैं जब भी इसकी प्रूनिंग करती हूँ, कटाई छटाई करती हूँ, तो इसकी जितनी भी ब्रांचेज निकलती है ना, मैं उनको बिल्कुल भी फेंकती नहीं हूँ, कहीं ना कहीं उनको मैं लगा ही देती हूँ, जिससे कि मेरे एक्स्ट्रा पौधे तैयार होते रहते हैं और मैं अपने फ्रेंड सर्कल में भी जो है इसको गिफ्ट करती रहती हूँ। प्लांट से अच्छा गिफ्ट और क्या हो सकता है भाई। तो बस इन्हीं छोटी-छोटी बातों का आपको ध्यान रखना है, आपका money plant कभी भी ख़राब नहीं होगा। जब भी पानी दे, हमेशा पौधे को पूरी तरीके से नहलाकर पानी दे, मिट्टी में देने की बजाय, और हमेशा ऐसे स्थान पर इसको रखें कि जहाँ पर डायरेक्ट सनलाइट ना मिले और बस इसे जो है हवा अच्छे से मिलती रहे। और दो मैंने आपको एक फर्टिलाइज़र और एक बहुत ही अच्छी बेहतरीन खाद जो आपके घर में ही अवेलेबल होती है वो मैंने आप सबको बताई है, वो इस पर अप्लाई कीजिए। आपके प्लांट की जो ग्रोथ है ना इतनी अच्छी हो जाएगी, एकदम घना घना और बुशी प्लांट आपका बन जाएगा। तो I hope कि आपके सारे सवालों के आंसर मैंने इस video में देने की कोशिश की है। अगर आपको और भी आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you so much. जय श्री श्याम।